CBSE Worldz में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम class 6 maths का chapter 7 जिसका नाम है fractions, उसकी page number 151 पे जो try these दी है वो डिस्कस करेंगे। नई वाली एनसीईआरटी बुक में ये try these page number 121 पे आपको मिल जाएगी। Question number 1, arrange the following in ascending and descending order. तो ये जो आपको fractions दिए हुए हैं उसको ascending order में और descending order में लिखना है। ascending यानी छोटे से बड़े की तरफ आपको जाना है, descending मतलब बड़े से छोटे की तरफ, इस तरह से अरेंज करना है। ए वाले पार्ट की बात कर लें। अच्छा, यहाँ जो फ्रैक्शन दिया है अगर आप ध्यान दो तो न्यूमरेटर सबके सेम है। तो जब कभी ऐसा हो कि न्यूमरेटर सेम हो तो फिर हम क्या करते हैं, डिनोमिनेटर को देखते हैं। जिस फ्रैक्शन का डिनोमिनेटर छोटा होगा वो पूरा फ्रैक्शन बड़ा होगा। उल्टी कहानी है, जिस फ्रैक्शन का डिनोमिनेटर छोटा उसका फ्रैक्शन बड़ा। अब इसी ए वाले में अगर आपसे पूछूं कि बताओ इसमें किसका डिनोमिनेटर सबसे बड़ा है, तो डिनोमिनेटर में ये 50, 50 सबसे बड़ा है। इसका मतलब ये जो पूरा फ्रैक्शन है ये सबसे छोटा होगा। अच्छा, किस फ्रैक्शन का डिनोमिनेटर सबसे छोटा है, तो सबसे छोटा डिनोमिनेटर तो ये 5 है। इसका मतलब ये जो पूरा फ्रैक्शन है वो सबसे बड़ा होगा। तो आप समझ गए छोटा कौन बड़ा कौन, ये कैसे समझेंगे। अब इसको हम अरेंज कर लेते हैं। तो ascending order में अरेंज करना है, यानी छोटे से बड़े की तरफ। तो सबसे छोटा फ्रैक्शन कौन है, जिसका डिनोमिनेटर सबसे बड़ा, यानी वन अपॉन फिफ्टी, ये सबसे छोटा होगा, तो ये हमने लिख लिया। यानी देखो ऐसे आप अरेंज करना ना कि सिर्फ डिनोमिनेटर पे फोकस कर लो। ascending order में डिनोमिनेटर को हम बड़े से छोटे की तरफ अरेंज करेंगे, क्योंकि जिसका डिनोमिनेटर बड़ा वो छोटा होगा, और ascending में छोटे से बड़े की तरफ हम लगाते हैं ना। तो यहाँ उल्टी कहानी चल रही है कि अगर सिर्फ डिनोमिनेटर देखेंगे तो डिनोमिनेटर अगर बड़ा होगा तो वो फ्रैक्शन छोटा होगा। 50 के बाद आपका आएगा 23, यानी ascending order में हम ये वाला सिंबल लगाते हैं, तो वन अपॉन ट्वेंटी थ्री। फिर उसके बाद आपका 17 है, वन अपॉन सेवनटीन, सेवनटीन से छोटा कौन है, ये 12 है, वन अपॉन ट्वेल्व। उसके बाद आपका 9 है, यानी वन अपॉन नाइन, फिर 7 है, वन अपॉन सेवन, और लास्ट में आपका 5 है, यानी वन अपॉन फाइव। तो डिनोमिनेटर देखो बड़े से छोटे की तरफ हमने अरेंज किया, यानी अगर फ्रैक्शन की बात करें तो हमने इसे छोटे से बड़े की तरफ अरेंज किया, यानी ascending order में अरेंज किया, क्योंकि वन अपॉन फिफ्टी सबसे छोटा है और वन अपॉन फाइव सबसे बड़ा है। अब descending order में ठीक उल्टा लगा लो, यानी इधर से चलते हुए यहाँ तक हम लगा लेंगे। तो सबसे पहले वन अपॉन फाइव और ये वाला सिंबल लगेगा descending order में, फिर one upon seven, one upon nine, one upon twelve, one upon seventeen, one upon twenty three और लास्ट में वन अपॉन फिफ्टी। इसी तरह हम बी वाला भी कर लेंगे, क्योंकि यहाँ भी देखोगे तो न्यूमरेटर सेम है, तो डिनोमिनेटर देख लेंगे। जिसका डिनोमिनेटर सबसे बड़ा होगा वो फ्रैक्शन सबसे छोटा होगा, और ascending order में हमको छोटे से बड़ा लगाना है। तो सबसे बड़ा डिनोमिनेटर किसका है, ये देखो 17 सबसे बड़ा है, इसका मतलब थ्री अपॉन सेवनटीन ये सबसे छोटा नंबर है। तो ये हमने ascending order में लगा लिया। descending order में इसका उल्टा कर देंगे, तो ये descending order भी लग गया। अब सी वाले में कह रहा है write three more similar examples and arrange them in ascending and descending order. तो ये एक एग्जाम्पल हमने अपने से बना लिया, two upon five, two upon nineteen, two upon seven, two upon eleven, two upon twenty five, two upon eight और टू अपॉन थ्री। इसको ascending और descending order में अब अरेंज कर लेते हैं। तो ये इसको हमने ascending और descending order में भी अरेंज कर लिया।
तो ये दूसरा एग्जाम्पल भी मैंने अपने से लिख लिया। आप चाहो तो दूसरा अपने मन से कुछ भी बना सकते हो। तो इसको भी हमने असेंडिंग और descending order में अरेंज कर लिया। अब लास्ट एक और एग्जाम्पल लिख लेते हैं, क्योंकि हमसे तीन एग्जाम्पल लिखने को कहा है। तो ये भी हमने एक और एग्जाम्पल अपने से लिख लिया। तो इसको भी हमने असेंडिंग और descending order में अरेंज कर लिया। तो जैसा हमको सी वाले में कहा था कि तीन और एग्जाम्पल आपको लिखना है और उसके बाद उसको ascending और descending order में अरेंज करना है, तो ये हमने तीनों को कर लिया। तो इसको आप पॉज करके नोट डाउन कर सकते हो या स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो ये try these हमारी यहाँ कंप्लीट हो गई। try these और एक्सरसाइज solution देखना तो मेरी वेबसाइट है ई स्टडी वाला डॉट कॉम, वहाँ विजिट कर सकते हो। मेरा WhatsApp Channel है, उसको भी आप फॉलो कर लो ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। और भी क्वेश्चन के सॉल्यूशंस की वीडियो देखनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको चैप्टर वाइज प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके देख सकते हो। Okay, thank you.